हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप लोगों का fearless world में। और आज मैं बात करने वाला हूँ एग्ज़ाम स्किल के बारे में, किस तरह का टेक्निक अपनाएँ ताकि आप इजीली पास हो पाएँ। मैं अपना ही बताऊंगा और जो स्टैंडर्ड इस बुक के अनुसार है ये दोनों को बताऊंगा, ताकि आपको ये बुक में भी जो है प्रैक्टिकल ही है जो एक्सपीरियंस किया गया है, और मैं भी अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगा। आइए उसके पहले कुछ कमेंट जान लेते हैं। तमीम अंसारी कहते हैं, nice sir for help all guys, sir you are making the video of NEBOSH IGC in the chapter theory is so long, how so how should we read all, how should we remember all, we can read only heading and examples. तो आ, मैं बता दूं आपको आ, तमीम अंसारी जी कि मैंने जो पढ़े थे उसमें क्या किया था कि पूरे बुक में आ, हमने इम्पोर्टेंट पॉइंट्स को मार्क कर दिए थे। जैसे मैं एग्जांपल बताता हूँ, जैसे रिस्क असेसमेंट के कितने स्टेप हैं, हाँ, तो रिस्क रिस्क असेसमेंट का जो स्टेप है वही मैं याद रखता था और बाकी चीज़ को मैं मेमोराइज़ करता था कि मैंने बुक में क्या पढ़ा और मेरे पास क्या नॉलेज है। तो मैं आपको ये नहीं बोलता कि पूरा बुक को याद रखें, पूरा बुक को हूबहू मतलब कि सेम you can't remember. तो according this is my opinion that आपको केवल इम्पोर्टेंट पॉइंट्स याद रखने हैं और बाकी आपको uh, याद नहीं रखना है। लेकिन जैसे किताब में लिखा है आप एक दो बार मेमोराइज करने की कोशिश करेंगे, जब सोचेंगे उसके बारे में तो वही लैंग्वेज आपके माइंड में आ जाएगा। आ, मैं जैसा बुक में लिखा है वैसा तो मैं नहीं कह रहा कि आप वैसे ही मेमोराइज करिए, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि आप जो है उस बुक का मैक्सिमम सेंटेंसेस जो है अपने लैंग्वेज में लाइए। इससे क्या होगा कि आपका जो है जो राइटिंग स्किल है वो इम्प्रूव होगा और एग्जाम में जाके आप ऐसे कोई सेंटेंस नहीं लिखेंगे जिसको जो एग्जामिनर को समझ में ही नहीं आ रहा है। अगर he will not understand your language तो how they will give you marks. तो ये है ऐसा। तो आप जो है मैं कहूँगा कि जितने इम्पोर्टेंट जैसे जो हाईलाइट करके दिए गए हैं उसको आप याद रखिए जैसे फर्स्ट जैसे फर्स्ट फर्स्ट एड क्या होता है, फर्स्ट एड का मतलब मतलब जो आर है थ्री आर, उसको तो ऐसा करके आप याद रखिए पॉइंट जो है। जैसे परमिट टू वर्क में कितने पार्ट होते हैं, जैसे इशू है, रिसिप्ट है, तो इस तरह का जो है पार्ट केवल याद रखिए, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ। जैसे हायरार्की ऑफ कंट्रोल मेजर है, तो हायरार्की ऑफ कंट्रोल मेजर के केवल वो जो पाँच पॉइंट्स हैं उसको याद रखिए, और उसके अंदर भी कुछ पॉइंट्स हैं, पाँच पॉइंट के अंदर भी कुछ पॉइंट्स हैं, उस हाईलाइट को याद रखिए। और बाकी चीज़ जो है आप कोशिश कीजिए कि स्टैंडर्ड लैंग्वेज लिखने का प्रयास करें। तो इस तरह से मैंने क्या किए थे, हर एक हाईलाइट कर दिए थे, अपना कुछ नोट्स बना लिए थे। तो जब मैं एग्ज़ाम हर दिन जो है मॉर्निंग में देख लिया करता था कि उस नोट्स में मैंने क्या लिखा, तो अपना लिखा हुआ नोट्स जो है ना बहुत जल्दी याद हो जाता है। और वह एग्ज़ाम के जब आप पहले जब आप रिवीजन करते हैं तो बहुत अच्छा रहता है। और मैं ये कहूँगा कि आप जो है इसको जो भी पढ़ते हैं अपना प्रैक्टिकल लाइफ से और आपका जो है जो आपने पढ़ा दोनों को रिलेट कीजिए, कितना गैप है। जैसे आपने क्या सोच रहे थे उसके बारे में और हमने क्या पढ़ा, कितना गैप है। अगर गैप नहीं है तो अच्छी बात है, लेकिन अगर गैप है तो उसको देखेंगे कितना गैप है और उसको गैप को फिल करें। तो इससे क्या होगा, जब आप प्रैक्टिकल लाइफ से उसको रिलेट करेंगे ना तो आपका जो है वो एक्सपीरियंस होगा और आप जो है उसको ज़्यादा समय, अब मैं दिमाग ऐसा है कि जिस चीज़ को ज़्यादा समय तक आदमी सोचता है ना वो चीज़ दिमाग में फिट बैठ जाता है। और ख़ासकर थ्योरी पढ़ा हुआ नहीं, अपने से सोचा हुआ, अपने से कोई थ्योरी बनाया हुआ, अगर आदमी जो है उसको जल्दी से जल्दी उसको पूरे का पूरा समझ जाता है। तो मैं ये कहूँगा कि आप जो है जो भी आप पढ़ रहे हैं कहीं ना कहीं काम करते होंगे या नहीं भी काम करते होंगे तो आपको कुछ आइडिया होगा उसके बारे में, तो उसको रिलेशन में रिलेट करेंगे तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा। मैंने भी जब काम मैं काम कर रहा था और एक कोर्स कर रहा था तो उस समय मैंने सारे अपने वर्क प्लेस पे रिलेट किए थे और मैंने मैं जो मेरे साथ जो काम करते थे वर्कर, मैं उन्हें उनके जो ट्रेनिंग तो हर जगह दी जाती है कंपनी में, तो मैं जो है वहाँ उनको समझाता था। ऐसे समझाने से क्या है कि स्किल जो है बढ़ रहा था और कोई नहीं भी सुन रहा है, आओ मैं तुम्हें तो safety पढ़ाता हूँ, और ऐसा करके फिर मैं सारे पॉइंट्स को उसको बताता था, देखो ये ये चीज़ हो सकता है, ये ये चीज़ हो है, ये जो है अगर एक्सीडेंट ना होने के लिए ये पॉइंट कवर करना चाहिए, फर्स्ट एड है मतलब ये है, परमिट है मतलब परमिट का मतलब क्या होता है, लोटो का मतलब क्या होता है, कन्फाइंड स्पेस में अगर काम करना हो तो ऐसे आप बुक का याद मत रखिए, आप पहले सोचिए कि कन्फाइंड स्पेस में अगर आप काम करने जा रहे हैं तो आपको क्या परेशानी हो सकती है, छोड़ दीजिए थ्योरी की सारी बातें और आप अपना सोचिए कि मतलब वहाँ क्या कमी हो सकती है, क्या प्रॉब्लम हो सकता है, क्या करना चाहिए। अगर एज ए इंजीनियर आपको रख दिया जाए, सपोज मान लेते हैं कन्फाइंड स्पेस पे कोई सिस्टम डेवलप ही नहीं हुआ है काम करने के लिए और आप फर्स्ट टाइम जा रहे हैं काम करने के लिए, आप एज ए इंजीनियर हैं, सबके पास एक कॉमन सेंस होता है, और तो आप सोचिए कि वहाँ पे क्या प्रॉब्लम हो सकता है और क्या क्या आप उसको पॉइंट कीजिए, कॉपी वगैरह पर पॉइंट करिए और रिलेट करने की कोशिश कीजिए। अब उसके बाद पढ़िए बुक को और दोनों में देखिए कितना गैप है। अगर बहुत कम गैप है मतलब आप सब कुछ तो पहले से जानते हैं, अगर गैप ज़्यादा है तो आप पढ़ के गैप को मेंटेन कीजिए, गैप को फिल कर लीजिए। तो ऐसे जब आप प्रैक्टिकली रहेंगे ना हमेशा, तो हमें नहीं लगता कि ज़्यादा प्रॉब्लम होगा। और ये मत समझिएगा कि जो भी मैं क्वेश्चन वगैरह यहाँ डिस्कस कर दूंगा वही एग्जाम में आएगा। वहाँ पे क्वेश्चन जो है कोई सिचुएशन दे के भी दिया जा सकता है कि एक आदमी कन्फाइंड स्पेस में काम कर रहा है, ऐसा सिचुएशन है जो है वहाँ पे, तो आप वहाँ पे कौन सा कंट्रोल मेजर लेंगे, इस तरह का भी क्वेश्चन जो है प्रैक्टिकली आ सकता है। या सेफ सिस्टम ऑफ वर्क क्या होगा, तो जो सिचुएशन के अनुसार फिट नहीं बैठेगा अगर आप आंसर देते हैं तो मार्क्स कट जाएंगे। तो आप प्रैक्टिकल रहेंगे ना तो हमें नहीं लगता है कि एग्जाम में ज़्यादा आपको बुक को, बुक के बारे में सोचने की आवश्यकता रहेगी, क्योंकि आप, आपने तो अपने आप खुद सारे थ्योरी डेवलप किए हैं और खुद सारे जब थ्योरी आप डेवलप करेंगे तो हमें नहीं लगता कि आपको ज़्यादा प्रॉब्लम होगा। तो मैं आप लोगों को यही सजेशन दूंगा, be practical and also read read this book and try to maintain gap between your theory and between your practical experience. तो ये ऐसा करने से क्या है, मैंने भी ऐसे ही किए थे, इसीलिए हमें भी बहुत सारा चीज़ याद हो जाता है। और ये मैंने NEBOSH डिप्लोमा के भी सारे बुकें पढ़े तो हमें लगा कि उसमें भी कोई ज़्यादा ये नहीं है, थोड़ा इससे ज़्यादा डीप है। तो इस तरह से मैंने याद करने की कोशिश किया। और आप जो है, मैं तो ये कहूँगा मेरा जो स्किल था कि जब आप सुबह में सो सुबह में सो के उठते हैं तो उस समय एक बार अपने नोट्स को रिवीजन करें। और मैं, मेरा जो एक्सपीरियंस है, मैंने जो किया है, और सुबह सुबह सो, सो, सोने के पहले, सॉरी, सो, जब सोते हैं तो और जब उठते हैं मॉर्निंग में, तो सारे चीज़ों को जो है एक बार रिकॉल करें कि मैंने आज क्या पढ़ा, कल क्या पढ़ा। शाम में जब आप सोचते हैं तो उस समय सोने के टाइम में सोचे, एक चैप्टर ले ले कोई भी और सोचे कि हमने क्या क्या पढ़ा, सिस्टमेटिक आप सोचने की कोशिश करें। जैसे एक वर्कर की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इसको सोचने की कोशिश करें, क्या होगा, क्या मैंने पढ़ा और क्या कितना याद है और कितना नहीं याद है, उसको गैप को फिर मेंटेन करें। तो ऐसे क्या है ना कि मैं, हमको जहाँ तक लगता है कि आदमी जब किसी चीज़ के बारे में ज़्यादा सोचता है और तो हमें लगता है कि वो ज़्यादा याद हो जाता है। मेरा जो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है, तो हमें भी लगता है कि आप इस टेक्निक को फॉलो करें, ज़्यादा उसके बारे में सोचें। और साथ में मैं ये भी करता था, जैसे क्वेश्चन कोई ले लिया और क्वेश्चन कोई लेने के बाद जैसे मैंने बुक पढ़ लिया, मैंने आपको जैसे आप मेरे पेपर को पढ़ रहे हैं सारे को, मैं जो लेक्चर डाल रहा हूँ, आप सारे चीज़ पढ़ रहे हैं, लेकिन उस चीज़ को जो है आप एक काम करें कि पूरी तरह से एक बार ये बुक पढ़ने के बाद बहुत सारे क्वेश्चन जो हैं उसको आप खुद लिखने की कोशिश करें और उसके आंसर से इस बुक जो आप डाउनलोड करेंगे इसमें question answer सब है, क्वेश्चन स्टार्टिंग में है और एंड में आंसर है। तो उस क्वेश्चन को और आंसर को आप रिलेट करने की कोशिश करें, मतलब कि आपने जो क्वेश्चन का आंसर दिया और बुक में जो दिया हुआ है तो देखिए कितना गैप है। अगर कोई पॉइंट छूट रहा है तो वहीं में मार्क्स कटता है। जैसे आपने इसमें लगभग चार पॉइंट डिस्कस करने थे, आपने चार पॉइंट डिस्कस नहीं किए, इसमें थ्री पॉइंट ही डिस्कस किए, तो गैप कितने का हो गया, वन। अगर फोर मार्क्स का क्वेश्चन है तो वन मार्क्स नहीं मिलेगा, और कुछ लैंग्वेज के ऊपर है। तो इसीलिए जो है आदमी जैसे हंड्रेड का मार्क्स रहता है तो हंड्रेड में कोई सेवेंटी, कोई सिक्सटी, मेरा भी ज़्यादा स्कोर नहीं है, मेरा भी सिक्सटी का स्कोर है, तो फोर्टी तो नहीं मिला नंबर ना, तो कहीं ना कहीं गैप है। तो ये चीज़ को आप जितना गैप को फिल कर पाएंगे उतना ही ज़्यादा मार्क्स ले आप ले पाएंगे, और आप हो सकता है कि डिस्टिंक्शन से भी पास हो जाए, अच्छे नंबर से पास हो जाए। तो ये चीज़ जो है रहता है। तो सबसे पहले मैं बता देता हूँ इस बुक की बातें भी थोड़ी सी। तो इसमें क्वेश्चन में जो है वो ग्यारह टोटल जो है, सॉरी वन लॉन्ग क्वेश्चन रहेगा और एट शॉर्ट क्वेश्चन रहेगा। तो अगर एट शॉर्ट रहेगा तो eight is eight into ten is equal to eighty, और एक जो है लॉन्ग क्वेश्चन रहेगा मतलब ट्वेंटी, टोटल हंड्रेड मार्क्स के क्वेश्चन हो गए। तो ये जितना नंबर का मार्क्स का जितने मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा according to that you have to reply answer. ऐसा नहीं कि वो फोर मार्क्स का क्वेश्चन है और you have written four five six seven page, इस तरह का। तो आपको जितना पूछा जाए आप एकदम उतना ही जवाब देना है। तो I think आप जो है अच्छा। तो आइए एग्जाम टेक्निक इसमें देखते हैं। तो सब एग्जाम टेक्निक में जैसे ये बताया है, सबसे पहला जो है जैसे कि रीड the question, question को अच्छे से पढ़ना है, क्योंकि जब आप क्वेश्चन को नहीं पढ़ेंगे तो हो सकता है आप गलत आंसर दे दें। The first step to read the question carefully और take care with this as it is very easy to misread word in the rush to get writing. Exam में क्या है, आदमी को बस लगता है कि टाइम बहुत कम है, टाइम रहता है सफिशिएंट, अगर आप टाइम को अच्छे से मैनेज करेंगे तो टाइम रहता है। वहाँ पे आपको घड़ी अलाउ नहीं रहता है ले जाने के लिए, लेकिन वहाँ पे एक वॉच लगा रहता है बाहर में, मतलब कि टेबल के ऊपर एक बड़ा सा वॉच, मतलब कि चाहे वो डिजिटल हो सकता है, तो उस वॉच को <clears throat> आप देख के अपना टाइम को मैनेज कर सकते हैं। लेकिन <clears throat> electronic सामान अलाउड नहीं है, तो इसलिए वॉच ले मत ले जाए और आप उस घड़ी को देख के अपना टाइम को मैनेज करें, जिस टाइम जिस क्वेश्चन के लिए जितना टाइम है। क्वेश्चन पढ़ने के बाद जो उसके कीवर्ड हैं, कीवर्ड आजकल नॉर्मल आएंगे क्योंकि वो आइडेंटिफाई, आउटलुक इस तरह का नहीं आएगा, एक्सप्लेन, डिफाइन इस तरह का नहीं आएगा। लेकिन what why तो क्वेश्चन जब है तो उसमें कुछ ना कुछ तो <clears throat> question word तो रहेंगे, जैसे व्हाट रहेगा, वाई रहेगा, इस तरह के रहेंगे। आइडेंटिफाई भी हो सकता है, आउटलुक भी हो सकता है, लेकिन उस तरह का जो पहले था आइडेंटिफाई, आउटलाइन, एक्सप्लेन, इसको इतने ऐसे ही करना है, इसको ऐसे ही करना, इस ज़्यादा रिस्ट्रिक्शन हटा दिया इस बार। तो हाईलाइट the keywords, keywords को हाईलाइट करना है, जैसे कि व्हाट पूछ रहा है या वाई पूछ रहा है या वेन पूछ रहा है, इस तरह का कुछ भी पूछ रहा है तो आपको उसको हाईलाइट करना है। और लुक एट the marks, आपको Look at the marks, आपको मार्क्स देखने हैं कि कितने नंबर का क्वेश्चन है और उसके अनुसार जो है आपको आंसर को अरेंज करना है। और साथ में री रीड द क्वेश्चन, फिर से आप री रीड क्वेश्चन करें क्योंकि आप कुछ भूल तो नहीं रहे हैं, आपने सही से समझ रखा, रखा है कि नहीं। और तब अपना प्लान बनाना है कि हमको आंसर कैसे देना है, ड्रॉ अप your plan. ये जो है ये फिफ्थ स्टेप है। और जब आप प्लान बनाएंगे, मैं एक आंसर, एक question answer देखता हूँ, उसके में आप जान जाएंगे कैसे प्लान बनाना है। जब आप प्लान बनाएंगे तो एक चीज़ भी उसमें, एक भी वर्ड उसमें छूटेगा नहीं, सो मिस नहीं होगा, जिससे कि क्या है कि आप मैक्सिमम जो है मार्क्स सिक्योर कर पाएंगे। और साथ में टाइम को भी देखना है, मॉनिटर करना है। अगर, अगर, अ, <clears throat> तो आप डिवाइड कर लीजिए, टोटल इलेवन क्वेश्चन है, उसके अनुसार अपना टाइम को डिवाइड कर लीजिएगा जो दो घंटे का है। आइए क्वेश्चन देखते हैं और आपको लगता है कि इस क्वेश्चन से जो मैं एग्जांपल दूंगा इसे आपको समझ में आ जाएगा। जैसे what are the sum of the possible cost to an organisation following an accident in the work place. अगर कोई वर्क प्लेस पे एक्सीडेंट होता है तो कौन कौन सा पॉसिबल कॉस्ट है। मैंने आपको इस यूनिट वन में ही पढ़ाया था, एलिमेंट वन में, ये कौन कौन से कॉस्ट होते हैं। दो कॉस्ट होते हैं, डायरेक्ट कॉस्ट और इनडायरेक्ट कॉस्ट। ये तो आपके दिमाग में है कि डायरेक्ट कॉस्ट और इनडायरेक्ट कॉस्ट होता है, लेकिन इसको लिखें कैसे। तो सबसे पहले आपका मैंने जो टेक्निक बताया उसको यूज़ करके देखते हैं। <clears throat> हमने क्वेश्चन को पढ़ा, उसके बाद क्या किया, the question call for identify, मतलब कि पहचानना है what, what are the sum the possible cost. What मतलब आइडेंटिफाई करना है वहाँ पे, मतलब पहचाने हैं कौन कौन सा कॉस्ट है, यही है ना। तो ये आइडेंटिफाई वाला ही क्वेश्चन है। तो आपने कहा कि अब ये नंबर वाइज लिखने पड़ेंगे, यानी कि जो भी इनडायरेक्ट डायरेक्ट कॉस्ट है इसको लिखने पड़ेंगे, आइडेंटिफाई करने हैं, इसको एक्सप्लेन करने के लिए नहीं कह रहा है, डिफाइन करने के लिए ऐसा कुछ नहीं कह रहा है। तब आप क्या करेंगे, इसके बाद हाईलाइट the keyword, keyword को आपने हाईलाइट किया, तो कीवर्ड क्या है, तो कीवर्ड आपका है, एक मिनट, कीवर्ड है जैसे वाट, और दूसरा क्या है कॉस्ट, और तीसरा क्या है एक्सीडेंट। ठीक है, कितने नंबर का है, तो this is eight marks question. What will be step three, अब consider the marks available, marks available कितने हैं, एट मार्क्स। अब इसके अनुसार जो है इस क्वेश्चन को रिप्लाई करना है। ठीक है, यानी कि लगभग जो है आपको आइडेंटिफाई करना है कितने, एट कॉस्ट।
आठ नंबर मतलब एट कॉस्ट को आइडेंटिफाई करने हैं। तो अब आप जो है इसमें जो दिया गया है कि only eight factors feel free to give extra in order to maximise the chance of gaining full. Minimum तो एट आपको आइडेंटिफाई करना है यहाँ पे, लेकिन एट से ज़्यादा भी आप कर सकते हैं। इससे क्या है कि नंबर जो कितने मार्क्स सिक्योर होंगे इसका मैक्सिमम चांस बढ़ जाएगा कि अगर कोई गलत भी हुआ एक तो they will provide another marks for the another answer. तो इस तरह से जो है इसमें जो दिया हुआ है और आपको ज़्यादा भी दे सकते हैं, लेकिन एट मार्क्स का है तो मिनिमम एट तो देने देने हैं। स्टेप फोर है read read the question again. अब एक बार फिर से क्वेश्चन पढ़िए और इंश्योर हो जाइए कि जो है सब कुछ सही है। Make sure you understand and have to have a clear understanding of the cost accident. बहुत लोग क्या होते हैं, मैं भी अपना बता रहा हूँ, कभी-कभी क्वेश्चन इतने जल्दीबाजी में पढ़ते हैं कि जिस तरह से जो पूछ रहा है वो नहीं दे पाते हैं। बाद में हमें रियलाइज होता है अरे ये तो क्वेश्चन पूछा ही नहीं, फिर मेरा टाइम जो है दस minute, ten minutes, fifteen minutes lapse हो गया। तो अगर हम रीड रीड करने में और पूरे माइंड को फोकस करके करने में अगर समय बिताएंगे तो हमें नहीं लगता कि we will spoil our time. तो अब आपको क्या करना है, प्लान ड्रॉ करना है। क्या था फिफ्थ स्टेज, प्लान ड्रॉ करना। तो आप रफ पेज में जो पीछे में रफ पेज होता है उसमें आप रफ कर सकते हैं या रफ, तो रफ पेपर में आप क्या कर सकते हैं, तुरंत आपने लिखा डायरेक्ट कॉस्ट, लिखा first aid treatment, sick pay, repair to equipment, loss of damage product, loss product time, over time for the injured person, fine. ये क्यों लिख रहे हैं आप, क्योंकि आप एग्जाम में मतलब वहाँ जब लिखेंगे तो मिस नहीं करेंगे। कंपेंसेशन पेमेंट टू विक्टिम, आप ऐसा शॉर्ट फॉर्म में लिख लीजिए, मतलब कि ऐसा मैं नहीं बोलता आप पूरा लिखिए, लेकिन ऐसा लिख लीजिए ताकि वर्ड समझ में आए कि हाँ ये, ये चीज़ हमको, क्योंकि जब आप आंसर देने जाते हैं ना बहुत सारा चीज़ में छूट जाता है और बहुत सारा चीज़ जब मिस हो जाएगा at that time you will lost your lost some marks. मैं फुल नहीं बोलता हूँ, कुछ मार्क्स जो है आप नहीं मिलेंगे। तो यही रीज़न होता है कम मार्क्स पाने का। मेरे सिक्सटी मार्क्स आए थे तो अब फोर्टी मैंने मिस कर दिए तो कहीं ना कहीं कम लिखा होगा, उसके जो, जो उनका मापदंड है, जो उनकी मेजरिंग करने की है, उस पर मैं पूरी तरह से परफेक्ट नहीं था। तो आप लोग ये गलती ना करें। इनडायरेक्ट कॉस्ट जैसे कि investigation time, lost employee, moral cost of additional control measures. हम आप देख रहे हैं यहाँ पे हमने कुछ ज़्यादा ही लिख दिए, हम सजेस्ट कर दिए, हमने तुरंत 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 माइंड में एक प्रोफाइल बना लिया कि हमको ये चीज़ लिखना है, चाहे वहाँ पे साइड में ये कर लिया। अब इसमें से कुछ छूटना नहीं चाहिए क्वेश्चन में। अब हम जो है आंसर देने, जैसे कंप्लायंस विथ इन्फोर्समेंट नोटिस, ये सब आप फटाफट कर लिए। अब आंसर कैसा होगा, आंसर लिखने के लिए सजाना पड़ेगा, सजाना पड़ा मतलब कि कुछ लैंग्वेज देने पड़ेंगे। इसमें क्या है, व्हाट है, व्हाट मतलब ये आइडेंटिफाई करने के लिए बोल रहा है, केवल नाम लिखने के लिए, कुछ एक्सप्लेन या वाई कुछ रीजन देने के लिए नहीं बोल रहा है। तो यहाँ पे तो जस्ट बुलेट फॉर्म में होगा, लेकिन ये मत आप समझिए कि हमेशा जो है बुलेट फॉर्म में ही लिखना है। अगर वाई पूछे, रीजन पूछे, एक्सप्लेन पूछे, तो आपको उसके अनुसार एक्सप्लेन करने हैं, उसके सेंटेंस बनाने हैं अच्छे से। मैं उसके भी एग्जांपल दूँगा, लेकिन देखते हैं ये। तो डायरेक्ट कॉस्ट में इंक्लूड, अब आप पहले कैसे लिखेंगे, सबसे पहले ऊपर, ऊपर में आप क्वेश्चन जो था उसी के अनुसार ये ऊपर का लिखेंगे। तो जो उसमें क्या था, what are the cost of accident, ऐसा ही था। तो इसमें हमने क्या लिखा, वाट को हटाया, देयर भर दिया वहाँ पे, there are many cost of accidents, ठीक है। उसके बाद क्या लिखा, which can be divided into direct and indirect cost, हमने अलग अलग कर दिए। अब दो भाग में कर दिए, दो पार्ट में कर दिए। अब we have to write in two parts. पहला लिखा डायरेक्ट कॉस्ट, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे डायरेक्ट कॉस्ट में इंक्लूड, और हमने जो वहाँ पे आ, लिखे थे झटपट झटपट लिखे थे ना, वो जो वो चीज़ को थोड़ा सा अच्छे से यहाँ लिख देंगे। जैसे first aid treatment given to the victim, हमने वहाँ क्या लिखा था, फर्स्ट एड ट्रीटमेंट लिखे थे, लेकिन यहाँ पे मैंने क्लियर कर दिया कि first aid treatment given to the victim. और जो सेकेंड है sick pay if they are off, वहाँ पे केवल सिक पे लिखा था शॉर्ट फॉर्म में जल्दी से, क्योंकि हमें न, समय भी बचाने हैं, वहाँ तो एग्जैक्ट आंसर नहीं हो रहा है, एग्जैक्ट आंसर तो यहाँ हो रहा है, तो यहाँ पे थोड़ा अच्छे से लिखना है। तो और जो भी लिखने हैं क्लियर लिखने हैं कि एग्जामिनर को अच्छे समझ में आए। तो sick pay if they are off work, over time cost incurred to cover their absence, over time वहाँ पे लिखा था लेकिन यहाँ पे पूरे लिख रहा हूँ। ओवर टाइम कैसे, incurred to cover their absence, repair, वहाँ रिपेयर लिखा, repair to damage equipment, loss of the damage product arising from the accident, lost product time, in the event of legal action there may be also fine और कंपेंसेशन पेमेंट। वहाँ हो सकता है कंपेंसेशन पेमेंट केवल लिखेंगे, लेकिन यहाँ पे फट से एक शॉर्ट सेंटेंस लिख देंगे ताकि पूरा पूरा क्लियर समझ में आए अगले को। कंपेंसेशन मतलब किसको, ये तो है ना। तो आप क्लियर करेंगे, जितना अच्छे से क्लियर करेंगे नंबर उतना ही ज़्यादा आपको मिलेगा। इनडायरेक्ट कॉस्ट में include the time taken to investigate the accident, ये है, और the cost, cost of the accident control measures. वैसे ही वहाँ पे क्या लिखा था हमने, इन्वेस्टिगेशन लिखा था, यहाँ पे क्या है, थोड़ा सा हल्का सा उसको क्लियर कर दे रहे हैं कि the time taken to investigate the accident, the cost of the additional control measures to prevent reoccurrence. इसमें आप चाहें तो आठ ही रिप्लाई दे सकते हैं, पूरे रिप्लाई देने की जरूरत नहीं है, एट मार्क्स का है तो minimum you have to reply eight points, but if you maximise then chance of getting more marks, आठ एट से ज़्यादा तो मार्क्स नहीं मिलेंगे, लेकिन अगर कहीं कुछ गलती हुआ तो उस उसके जगह पे वो फिलअप कर लेगा, तो ऐसा आप कर सकते हैं। लेकिन आप टाइम का भी इंपॉर्टेंट देंगे, सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, क्योंकि सारे क्वेश्चन जब अटेम्प्ट ही नहीं करेंगे तो नंबर कहाँ से मिलेंगे। तो मेरा मानना है कि आप जो समय दिया गया उसी एलोकेटेड टाइम में आप सभी क्वेश्चन अटेम्प्ट करें, चाहे आपको आए या ना आए, जितना आए आप अटेम्प्ट करेंगे तो पास की गारंटी बढ़ जाती है। साथ में आप देख पा रहे हैं कि there may be loss of morale in the work place which may which could impact productivity, damage to the organisation, public image और कस्टमर रिलेशनशिप। आपने वहाँ लिखा और public damage to the public image ऐसा लिख शॉर्ट फॉर्म में लिखा, यहाँ पे थोड़ा सा अच्छे से लिखना है। तो जितना आप, आपके पास राइटिंग स्किल अच्छी होगी उतना आप अच्छा नंबर ले आएंगे। तो reason for poor marks achieved by the candidate exam, क्या रीज़न है कि पुअर मार्क्स आते हैं, कम मार्क्स आते हैं। पूरे लिखने के बाद कोई कोई बोला कि मैंने तो पूरे के पूरे इलेवन मार्क इलेवन क्वेश्चन जो है लिख के आया हूँ, पास होने की तो गारंटी है, लेकिन फिर भी फेल हो जाता है, ज़्यादातर लोग फेल हो जाते हैं। इसका मेन रीज़न है कि candidate most candidate should find the question straight forward, तुरंत लिख देते हैं। जैसे आपने बताया ना कि क्वेश्चन पढ़ा तुरंत बुलेट में एकदम फटाफट इनडायरेक्ट डायरेक्ट कॉस्ट फटाफट लिख दिया, लिख तो दिया लेकिन आपने अरेंज कर नहीं किया, सही से उसको बताया नहीं, मार्क्स दो नंबर मिलेंगे, एक नंबर मिलेंगे या नहीं भी मिलेंगे। तो मेरा मानना है कि डोंट, आप टाइम को मैनेजमेंट अगर सीख जाएंगे एग्जाम में और प्रैक्टिकल जो है आप करेंगे, अगर रूम पे ही जैसे कोई क्वेश्चन ले लिया लिखने का प्रयास करेंगे, तो जितना हम, मेरा मानना है जितना लिखने का प्रयास करेंगे ना, तो वहाँ जाने के बाद अगर आंख बंद भी करेंगे ना तो आप लिख पाएंगे, क्योंकि हाथ आपका चलते रहता है ना, तो कोई सेंटेंस आप मिस भी कर रहे हैं कि मीनिंग उसका नहीं याद है, लेकिन हाथ को याद है और फटाफट उस वर्ड को लिख देगा। तो आप जो है थोड़ा सा लिखते भी रहिए, क्वेश्चन को देखिए, अपने आप आंसर देने की कोशिश कीजिए और मैच कराइए एग्जाम में जो मतलब जिस तरह लिखना है और हमारे में कितने गैप है और उस गैप को फिल कीजिए। तो आप जितना मेहनत करेंगे हमें लगता है कि आप आ, मैं तो सिक्सटी ला पाया था, आप इससे ज़्यादा ला पाएंगे। तो reason for poor marks achieved by the candidate in the exam, तो must candidate should find the question straight forward, तुरंत पढ़ते हैं फटाफट पॉइंट देने लगते हैं, कुछ नहीं समझाते हैं कि कितने कॉस्ट होते हैं कितने नहीं होते हैं, उसको एक्सप्लेन भी नहीं करते, केवल इन्वेस्टिगेट लिख देते हैं। इन्वेस्टिगेट मतलब क्या, उसको थोड़ा सा इनलार्ज कर दीजिए ना। तो note that this is example, it is not requirement of the question to structure the answer as direct or indirect cost. However, sometime this is asked, which is why we did so here. A good structure does, does help ensure that times are not missed and help the examiners award marks easily. इसका कहने का मतलब ये है कि ऐसा कुछ क्वेश्चन में नहीं कह रहा है कि आप इसको डायरेक्ट और इनडायरेक्ट में कैटेगराइज कीजिए, लेकिन अगर आप कैटेगराइज करते हैं तो आप एक अच्छे से वो बुलेट फॉर्म में दिख जाता है। लेकिन ओनली what, लेकिन अगर वाई पूछे, एक्सप्लेन करने के लिए पूछे, तो आप इस फॉर्म में नहीं लिखने की ज़रूरत है, उसको आप अच्छे सेंटेंस में लिखिए, वहाँ रीजन लिखिए। अगर आप ऐसा नहीं भी लिखते हैं, जैसे मैंने बताया ना कि कैटेगराइज करने के लिए, अगर आप ऐसा नहीं भी लिखते हैं और ये सारे चीज़ को एक सेंटेंस में लिख देते हैं तो भी आपको मार्क्स मिलेंगे। तो इसलिए आप डरे नहीं जी, लेकिन जो पॉइंट इसमें है ये सारे पॉइंट उस आंसर में होने चाहिए, क्योंकि ये सारे पॉइंट अगर उस आंसर में नहीं रहेगा तो पॉइंट वाइज ही मार्क्स करता है। आप गाइडलाइंस पढ़िएगा NEBOSH का, तो वहाँ पे लिखा रहेगा कि पॉइंट कौन-कौन सा इसमें मिस हुआ था जिसके चलते जो है पुअर मार्किंग, मार्किंग हुआ। तो आपको पॉइंट नहीं छूटने चाहिए। ये जो पॉइंट है ना वो आपको सेंटेंस में रहे चाहे ऐसे बुलेट फॉर्म में रहे, तो आप थोड़ा कॉमन सेंस लगाएंगे, हमें लगता है कि आप अच्छा मार्क्स सिक्योर करेंगे। फिर भी मैं कुछ क्वेश्चन का आंसर जो है, अ, मैं शेयर करूंगा, अभी question answer पे ही काम कर रहा हूँ। अ, बहुत कम बचे हैं, एक लास्ट एलिमेंट बचा है और थ्री एलिमेंट का कुछ पार्ट बचा हुआ है, तो मैं जल्दी ही कवर कर लूँगा। लेकिन सभी लोगों का डिमांड था कि sir question answer question answer थोड़ा ज़्यादा फोकस कीजिए, मैं अभी उसी पे फोकस कर रहा हूँ। तो आज मैं बहुत सारे क्वेश्चन तो नहीं बता पा रहा हूँ, लेकिन अगले लेक्चर में ओनली क्वेश्चन और आंसर रहेगा, क्वेश्चन और आंसर रहेगा, एक्सप्लेनेशन मैं दूंगा और हमें लगता है कि आपको उससे ज़्यादा समझ मिलेगा। तो मैं थोड़ा प्रयास कर रहा हूँ कि मैक्सिमम जो है इंग्लिश वर्ड का यूज़ करूँ, ताकि जो आउट ऑफ इंडियन व्यूअर है they will also understand some parts. तो पूरा पूरा क्वेश्चन, पूरा पूरा जो है इंग्लिश में नहीं बना पा रहा हूँ कि because my focus is on Hindi medium students who have very less understanding, तो मैं उनके लिए बनाने की ये कोशिश कर रहा हूँ ताकि उन्हें अच्छे से समझ में आ जाए। और मैं कोशिश करूँगा आगे मैं इंग्लिश का भी पूरा पूरा वीडियो बनाने का। तो आपका कमेंट बहुत आया, हमें अच्छा लगता है कि आप कमेंट करते हैं और हमें लगता है कि आप हमसे जुड़े हुए हैं। तो आप लोगों को आपका तो अप्रिसिएशन बनता ही है कि आप लोग ने मेरे वीडियो को इतने व्यू दे रहे हैं और कंटिन्यू सपोर्ट दे रहे हैं, तो thank you. और फिर मैं ऐसे ही question answer जो है अगला सेशन में लाऊंगा। नमस्कार।